अध्याए ग्यारे ये वेही जैतून के दो पेड और दो दीवट हैं जो प्रित्वी के प्रभू सामने खड़े रहते हैं और यदी कोई उनको हानी पहुचाना चाहता है तो उनके मूँ से आग निकल कर उनके बैरियों को भस्प करती है और यदी कोई उनको हानी पहुचाना चाहेगा तो अवश्य इसी रीती से मार डाला जाएगा इन्हें अधिकार है के आकाश को बंद करें के उनकी भविश्य द्वानी के दिनों में महिना बरसे और उन्हें सब पानी पर अधिकार है के उसे लुहू बनाएं और जब जब चाहें तब तब प्रत्थी पर हर प्रकार की आपत्ती लाएं और जब वे अपनी गवाही दे चुकेंगे तो वे पशू जो अथा कुंड में से निकलेगा उनसे लड़कर उन्हें जीतेगा और उन्हें मार डानेगा और उनकी लोथें उस बड़े नगर की चौक में पड़ी रहेगी जो आत्मिक रीती से सदोम और मिसर कहलाता है जहां उनका प्रभू भी कुरूस पर चड़ाया गया था और सब लोगों और कुलों और भाशाओं और जातियों में से लोग उनकी लोथें साड़े तीन दिन तक देखते रहेगी और उनकी लोथें कबर में रखने ना देगी और प्रित्वी के रहने वाले उनके मरने से आनन्दित और मगन होंगे और एक दूसरे के पास भेट देजेंगे क्योंकि इन दोनों भविश्य द्वक्ताओं ने प्रित्वी के रहने वालों को सताया था और साड़े तीन दिन के बाद फर्वेश्वर की ओर से जीवन की आत्मा उनमें पैठ गई और वे अपने पाउं के बल खड़े हो गए और उनके देखने वालों पर बड़ा भय चा गया और उन्हें स्वर्ग से एक बड़ा शब्द सुनाई धिया कि यहां उपर आओ ये सुन वे बादल पर सवार होकर अपने बैरियों के देखते देखते स्वर्ग पर चड़ गए फिर उसी घड़ी एक बड़ा भुई डोल गए और नगर का दसवा अंश गिर पड़ और उस भुई डोल से साथ हजार मनुष्य मर गए और शेश डर गए और स्वर्ग के परमेश्वय की महिमा की दूसरी विपत्ती बीट चुकी देखो तीसरी विपत्ती शीख्र आने वाली है और जब सात्वे दूत ने तुरही भूकी तो सुर्ग में इस विशे के बड़े बड़े शब्द होने लगे की जगत का राज्ज हमारे प्रभू का और उसके मसीह का हो गया और वो युगान युग राज्ज करेगा और चौविसों प्राचीन जो परमेश्वर के सामने अपने अपने सिहासन पर बैठे थे मुहु के बल गिरकर परमेश्वर को दंडवत करते ये कहने लगे की एस सर्शक्ति मान प्रभू परमेश्वर जो है और जो था हम तेरा धन्यवाद करते हैं कि तुने अपने बड़ी सामर्थ काम में लाकर राचे किया और अन्यजाति में क्रोध किया और तेरा प्रकोप आपड़ा और वो समय आप हुचा है कि मरे हों का न्याई किया जाए और तेरे दास हविश्वत्ताओं और पवत लोगों को और उन छोटे वड़ों को जो तेरे नाम से डरते हैं बदला दिया जाए और प्रत्री के विगाणने वाले को नाश की जाए और मेश्वर का जो मंदिर स्वर्व हुए वो खोला गया और उसके मंदिर में उसकी वाचा का संदूर दिखाई गया और बिजलिया और शर्थ और कर्चन और फ्वी ढोर हुए और बड़े ओले पड़े